सोमवार को नागपुर के महापौर संदीप जोशी और उप महापौर मनीषा कोठे ने अपने पद से राजीनामा दिया। बता दें कि संदीप जोशी हाल ही में हुए पदवीधर स्नातक चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की ओर से चुनाव लड़ रहे, तब उन्हें करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा, जिसके बाद खबरें सुर्खियों में थी कि अब संदीप जोशी महापौर के पद से इस्तीफा देंगे, जो सच साबित हुआ है। पिछले तेरह महीनों से वे कार्यरत थे और corona काल में भी उनकी भूमिका अहम रही है। इस दौरान वे corona की चपेट में भी आए। अब संदीप जोशी के बाद दयाशंकर तिवारी उनका पदभार संभालेंगे और नागपुर के नए महापौर बनेंगे। सोमवार को संदीप जोशी इन्होंने अपने महापौर पद से इस्तीफा दिया। जब हमारी टीम ने उनसे संपर्क किया तो उन्होंने कहा कि ये अचानक नहीं, मेरा कार्यकाल ही खत्म हुआ है। तेरह महीने पहले महापौर पद के लिए फंसे पेच को सुलझाने के लिए सम्मति से तेरह तेरह महीने का महापौर रहने का निर्णय लिया गया था। इसमें पहले संदीप जोशी, दूसरी बार भाजपा के ज्येष्ठ नगर सेवक दयाशंकर तिवारी होंगे। जोशी का पूरा कार्यकाल ही चर्चा में रहा। पहले तड़फदार कामगिरी की बड़े निर्णय के लिए। इसके बाद corona काल में तुकाराम मुंडे और संदीप जोशी की जुगलबंदी भी दिखाई दी। संदीप जोशी के साथ ही मनीषा कोठे ने भी उपमहापौर का इस्तीफा दिया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ दिशा हटवार की रिपोर्ट INBCN NEWS nagpur.